नमस्ते मैं कविता मेरी चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंट आज की वीडियो में सीखेंगे हम प्लाजो कुर्ती बनाना जिसके लिए हमारे पास ये 3 मिटर प्लाजो के लिए कपड़ा है ये हमारा क्रेब का कपड़ा है जिससे हम plazo बनाएंगे और यह हमारी कुर्ती का कपड़ा है यह इसी के साथ की कुर्ती है यह देखे यह इसका front पार्ट है और यह plane में इसका back पार्ट है यह कुर्ती जॉर्जट भी है और इसके लिए हमने 2 मीटर lining ली है यह हमने यह center के लिए है लाइनिंग इसके साथ नहीं आई थी तो हमने अलग से ली है लाइनिंग साइनिंग वाली तो सबसे पहले हम plazo की cutting करेंगे तो plazo के लिए हमने जो fabric लिया है इसको हम पहले अगर आप तो देखे friends अगर आपका कपड़ा छोटा बड़ा है कहीं से भी तो पहले आप उसको बरावर कर लीजिए ठीक है फिर उसके बाद हम बरावर करने के बाद हमारा कपड़ा बरावर है तो हम क्या करेंगी जितना हमें चाहिए उतना हम इस तरीके से मोड देंगे इसको ऐसे इसमें जोड़ा बड़ा अगया क्योंकि एक्स्ट्रा नीचे बहुत सारा रखा है एक मीट्र कपड़ा मेरे एक्स्रा नीचे है अब इसको अच्छे से बरावर करके बिछा दोंगे तो देखे फ्रेंट्स मैंने कपड़े को ट्रैंगल में बिछा लिया है अच्छे से नीचे से कपड़ा एक्स्ट्रा रखाए क्योंकि जोएंट थोड़ा बड़ा लगेगा जैसे कपड़े का पना छोटा है कपड़े का पना अगर जागा है तो उसमें जोएंट की ज़रुत नहीं पड़ती तो हम क्या करेंगे यहां से अपनी कमर का चौथा हिस्सा लेंगे आपका जो भी कमर साईजे जैसे कमर साईजे यहां पर 36 36 को 4 से डिवाइड करती है तो 9 इंच आता है उसमें हम 1 इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे आप अगर थोड़ा लूज बहना पसंद करती है तो आप यहां पर 2 इंच भी ले सकती है तो मैं हां पर बिल्कुल 10 इंच पर इस तरीके से इंच टेप को रखूंगी ऐसे ठीक है और को अच्छे से नापना होता है हमें फिर यह 2 निसान माई ने नहीं रखते जो हमने लगाई है एक ही सीध में हमारे निसान होता है तो यह चीज़ा अप हमेशा ध्यान रखें जब भी आप मेजर मेंट ले एक तो नीचे का गहरा एक कमर का गहरा यह बहुत इंप्रटेंट ह हमारी बेल्ट तैयार होगी तो 5 इंच बेल्ट का आप माइनस कर दीजिए अब आपका जितना भी अपने प्लाजो का लेंथ है जैसे आपको 34 रखना है 36 रखना है 38 रखना है 40 रखना है और पलस उसमें 1 इंच आपको मारजन लेना है जो आपको मोड़ना है या पीको करानी है तो मैं इसको मोड़ूंगी तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ जैसे मेरा पलाजो है 38 का तैयार तो मैं यहाँ पे क्या करूंगी मैं यहाँ पे 2 इंच जादा लोंगी तो इंच मैं इसलिए ज्यादा ले रही हूं कि मैं इसको थोड़ा मोटा मोडूंगी आप पतला मोडे तो एक इंच ज्यादा ले तो मैं है 40 इंच पे निसान लगा लूँगी ठीक है अब हम क्या करेंगे कि 5 इंच अगर 5 इंच छोड़ दीजे वो हमने सब इंक्लूड कर लि करेंगे और ध्यान से देखें मैं इस टेप को कैसे रख रही हूं छोटे छोटे आपको ऐसे डॉट बनाने हैं डॉट में ज्यादा गैप ना करें ताकि जब हम इनको एक दूसरे से लाइन अप करें तो हमें यह प्रॉब्लम ना आए कि हमने कैसे यह निसान अटेज करना ह कई बार होता है न छोटा बड़ा हो जाता है वो इसी की वज़े से तो देखिए फ्रेंड्स सभी जो लाइन में छोटे छोटे डॉट बनाये थे आपको क्या करना है इस तरीके से एक दूसरे के साथ इनको ऐसे अटेज कर देना है तो मैंने दोनों कर लिये हैं अब हम आसन तक ले सकती है तो यहां में पंदरा इंच पे निसान लगाऊंगी यहां से मैं लोंगी दो इंच पे ठीक है और दो इंच को हम इस तरीके से ऐसे बनाएंगे इसको ऐसे और यहां से हल किसी गोलाई दे देंगे इसमें कमर वाली साइड से कम नहीं करना है आपको अब बस इसकी हम कटिंग कर देंगे अब देखिए फ्रेंड जैसे हमने आसन के लिए निसान लगाया था इस तरीके से ठीक है यहां से मैंने इसको ऐसे ही कट कर दिया यह पट्टी मेरी यह निकल गई अभी हम क्या करेंगे यहां से ज्ट हमारा है बहुत हुचा तो हम पहले यहां से कट कर लेंगे इसको तो हम क्या करेंगे यहां पे ज्ट डालेंगे क्यों ज्ट अब मारा फैब्रिक बचा है उसी को हम ऐसे रख देंगे इस तरीके से उठाएंगे और जो ये छोटे कपड़े हैं इनको यहां पर मिलाएंगे विसे मैं आपको एक एक पीस में लगाएंगे जोइंट ताकि हमें नीचे का दिखाई दे यहां पर रखके हमको दिख रहा है थोड़ा थोड़ा तो मैं उसी हिसाब से एक इंच चड़ा कर लेंगे इस कपड़े को ऐसे तो देखिए यह इसका जोड़ है जिसको मैंने उल्टा कर लिया है और ताकि मुझे यह पता रही कि मैं इतना फैबरीक कट करूंगी ठीक है तो हम क्या करेंगे जितना हमारा यह फैबरीक है उपर वाला उतना ही हम इसमें जोड़ के लिए क कुछ पंटा करके दिखाती है ये देखिए यह मैंने इस तरीके से यहां पर सैट कर दिया है पिन से एक इक इन जितना मतलब से लाई में दबेगा उतना ही फिक्स किया यह था कि बाद में चोटा बड़ाना हो तो यह पार्ट कर दिया है दूसरे को भी ऐसे ही कट करेंगे तो देखें, फ्रेंड मैंने दो डूम पर पिन लगा लियां मतलब जो मेरे दो रो भेरे हैं इसके उपर वे मैंने सेम ऐसे फी पिन लगा ले वो हैं डेके सबसे पहले जो हमें डेके यहां पर उठी करिके पिन डिरा को पचे से बाङगा नहीं है 2022 और ध्यान रखें अगर सौट कपड़ा है तो बहुत ही आपको ध्यान से प्रेस करनी है असलों कि कपड़ा जल जाए तो यह क्रेब का फैबरिक है तो इसको हम नॉर्मल प्रेस करेंगे इसके उपर तो अच्छे से बिठा लेते हैं तो वो ज्ट दिखाई ने देता है फिर उ अब यहां से देखिए जिसे बेल्ट की हमारी तयार लंबाई पांच इंच है तो उसमें हमने दो इंच जादा ले लिया है क्योंकि हम इसमें इलास्टिक डालेंगे तो उसके लिए हमें मोडने के लिए कपड़ा चाहिए तो यह बेल्ट भी कटिंग हो गई है अब हम क्या करेंगे कि इसकी सिलाई करेंगे तो सबसे पहले फ्रेंट देखिए हमने जोइंट लगा लिया है और इसको उपर अच्छे से हमने प्रेस कर लिये ताकि अच्छे से कपड़ा बैट जाए अब उसके बाद हम इसका बॉटम मोड़ेंगे तो बॉटम को पहले हम एक बार इससे क्या होगा कि इसमें एक तो जोलनी आएगा और दूसरी फिनिसिंग बहुत अच्छी आएगा आप यहां पे इसमें पीको भी करा सकती है जो प्लास्टिक वायर से होती है उससे भी इसका लुप बहुत प्यारा आता है वरना आप ऐसे पतली-पतली से लाई लगा लीज तो देखिए मैंने एक वार इसको मोड दिया है अब मैं इसको दुवारा से मोड ंगे तो एक वार और इसको मोड देंगे इस तरीके से और दोनों पेरों को हमें सेम ऐसे ही मोडना है यहां से पूरे ही जितना भी हमारा घहरा है दोनों घहरों को ऐसे बरावर करके मोड़ेंगे तो देखिए मैंने एक को अच्छे से फिनीसिंग के साथ मोड़ दिया है अब दूसरे को मोड़ के और इनका आसन जोड़ेंगे तो हमने अपना एक आसन रख लिया है इसी के उपर हम दूसरे आसन को उल्टा करके रख लिए और यहां से सिलाई लगा देंगे कमर से लेके आसन तक यह देखिए यह हमारा यहां से बिलकुल बराबर हो गया है अब हमने यह आसन सिल लिया है अपना और अब उसके बाद हम अपना बैल्ट लगाएंगे तो बैल्ट को हमने थोड़ा सा जोइंट लगा लिया है एक आसन को सिलने के बाद फिर बैल्ट लगा दे तो बैल्ट को उ पूरे में बेल्ट को लगा देंगा जो थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा होगी उसे आप कट कर दीजिए अगर बरावर है तो कोई बात नहीं फिर कट मत कीजिए तो जैसे हमारी एक गम बरावर आई है तो देखिए बेल्ट भी हमने लगा ली है हमें पांच इंच की चाहिए त दोनों वो एक दूसरे से मिलने चाहिए आपके यहां से बिल्कुल नीचे उतार देंगे इसलाई को तो यह देखिए यह हो गया हमारा दूसरे आसन को भी हमने रेडी कर लिया है अभी हम बस इसको मोड देंगे पांच इंच रखके जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उ तो हमारी इलास्टिक की चौड़ाई देड़ इंच है तो हम देड़ इंच के लगभग इसको मोडेंगे थोड़ा सा कपड़ा मैंने ओपन रखा है अब यहां से हम इसको पूरा इलास्टिक को डालेंगे तो देखिए अब इस छोड़ को हम सिलाई कर देंगे अब जो पारट थोड़ा सा ओपन है जो एक इंच मैंने औा इ्लास्टिक के लिए पहले उसको सिलाई कर देंगे फिर एक सिलाई हम इसके ऊपर से लगा देंगे ऐसे खींचते होई कपड़े को खींचना है दोनों इसमय बचाई को अच्छे से बराबर करके आप लगा लगा लगाईंगे एक दम सेंटर में चलनी चाहिए इस इसलाई तो देखिए मैंने इसको पूरा अच्छे से complete कर लेना है इसको पूरी elastic को लगा के तो elastic लग गई है अब बस इसका bottom हम सिलाई कर देंगे तो एक इंच रखके हम इसको आसन तक सिलाई कर देंगे साइडों से तो यह plazo हमारा पन के ready हो जाएगा अगर आपको समझने में कहीं पे कोई दिक्कत आई है तो आप नीचे कमेंट करके हमें पूछ सकती है अब यह देखिए आसन वाली साइड दोनों मिलने चाहिए अब यहां से आप यहां तो सिलाई को रोग दीजिए या फिर आप इसको दूसरी साइड से भी बरावर करके सिलाई कर सकती है जिससे कि हमारा एक तम बरावर आए तो दूसरी साइड से सिलाई कर लेंगे तो देखिए फ्रेंड्स हमारा प्लाजो बनके रेडी है जो इसके साथ हमने एक उर्टी पहनी है इसका वीडियो भी हम जल्दी आपके साथ सेयर करेंगे प्लाजो देखिए बहुत ही गहरेदार बनके आया है और अच्छा लगे वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद